नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का शेड्यूल बदल गया है। उत्तर प्रदेश में राहुल अब कम दिन रुकने वाले हैं। इससे न्याय यात्रा अपने निर्धारित समय से एक हफ्ते पहले खत्म हो सकती है। पहले 20 मार्च को मुंबई में यात्रा का आखिरी दिन था, अब 10 से 14 मार्च के बीच आखिरी दिन होगा। पहले यूपी में न्याय यात्रा सबसे ज्यादा 11 दिन रुकने वाली थी। राहुल 14 फरवरी को यूपी आने वाले थे, लेकिन अब वे 16 फरवरी को आएंगे। इसके बाद 22 या 23 फरवरी को मध्य प्रदेश जाएंगे। वे पहले 27 या 28 फरवरी को यूपी से मध्य प्रदेश जाने वाले थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहले के प्लान के मुताबिक राहुल की यात्रा चंदौली से लखनऊ तक ही होगी। हालांकि इस बीच वे पश्चिमी यूपी के अधिकतर इलाकों में नहीं जाएंगे। राहुल चंदौली से वाराणसी और फिर भदोही, प्रयागराज और प्रतापगढ़ से होते हुए अमेठी जाएंगे। अगले पड़ाव में रायबरेली और लखनऊ पहुंचेंगे। नया शेड्यूल अभी जारी नहीं हुआ है। हालांकि कांग्रेस सूत्रों के मुताबिक राहुल 19 फरवरी को अमेठी और रायबरेली में रहेंगे। फिर लखनऊ से सीतापुर जाने की बजाय कानपुर और झांसी जाएंगे। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी यूपी में राहुल को ज्वाइन कर सकती हैं। यूपी के बाद यात्रा मध्य प्रदेश जाएगी। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान राहुल का फोकस अमेठी और वाराणसी पर ज्यादा रहेगा। यूपी में सबसे ज्यादा 80 लोकसभा सीटें हैं, लेकिन साल 2019 लोकसभा चुनाव में कांग्रेस एक सीट पर सिमट गई थी। रायबरेली से केवल सोनिया गांधी को जीत मिली थी। इस चुनाव में कांग्रेस अपनी पैतृक सीट अमेठी भी हार गई थी। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को बड़े अंतर से हरा दिया था। वाराणसी से पीएम मोदी सांसद हैं। ऐसे में कांग्रेस वाराणसी, अमेठी, रायबरेली, लखनऊ और प्रयागराज पर ज्यादा ध्यान देगी। राहुल गांधी ने 14 जनवरी को मणिपुर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत की थी। 20 मार्च को खत्म होने वाली यात्रा 15 राज्य और 110 जिलों के तीन सौ सैंतीस विधानसभा सीटों को कवर करेगी। इस दौरान राहुल गांधी बस से और पैदल 6700 किलोमीटर का सफर तय करेंगे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।